अक्षरा एक गरीब घराने की लड़की होती है। वो रूप रंग से बहुत सुंदर थी। उसका रंग दूध के समान सफ़ेद था। उसके परिवार में उसकी माँ मंजरी, पिता अशोक लाल और दादी इंदु थे। अक्षरा का हमेशा से ही एक ही सपना था कि वो एक दिन कलेक्टर बने। वो पढ़ाई में हमेशा अव्वल नंबर से पास होती थी, लेकिन कभी कोई उसकी खूबियों की तारीफ़ नहीं करता था। सभी तो सिर्फ उसकी खूबसूरती की ही तारीफ़ किया करते थे। माँ, ये देखो मेरा रिज़ल्ट, मैं इस बार भी पूरे कॉलेज में फर्स्ट आई हूँ। अरे वाह अक्षु बिटिया, तूने तो कमाल ही कर दिखाया। लेकिन बिटिया, ये सब कुछ काम का नहीं है, क्योंकि तुझे तो शादी करके घर गृहस्थी भी तो संभालनी है ना। तो शादी के बाद ये सब नंबरों का क्या काम? और नहीं तो क्या। अक्षु बिटिया, चल जल्दी से तैयार हो जा। वो का है कि तोहरा को देखने वास्ते आज लड़का वाले आने वाले हैं। मंजरी बहू, जल्दी जल्दी सारा नाश्ता तैयार कर लो। और अशोक बिटवा, वो ब्रिजवासी के यहाँ से मिठाइयाँ ले आना, रस मलाई लाना, मुझे बहुत पसंद है। वो का है ना, लड़के वाले भी बहुत अमीर है, इसीलिए। ये क्या बात हुई अम्मा, मैं इतनी जल्दी शादी नहीं करना चाहती। मुझे एक कलेक्टर बनना है, मुझे अपने सपने को पूरा करना है माँ। ये क्या आप लोग भी मेरे शादी के पीछे पड़ गए। अरे तो कर लेना अपना सपने को पूरा, तनिक सगाई तो कर ले। नहीं अम्मा, मैं इतनी जल्दी शादी नहीं करना चाहती। मैं बस अपने सपने को पूरा करना चाहती हूँ और अपने करियर पर फोकस करना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि लोग मुझे मेरे काम से पहचानें, ना कि मेरे चेहरे को देखकर। मुझे अभी शादी नहीं करनी माँ। अक्षरा अपनी जिद पर ही अड़ी रहती है और उसके घर वालों को ना चाहते हुए भी उन लड़की वालों को आने से मना करना पड़ता है। फिर एक दिन वो एक कैफ़े में अपने दोस्तों के साथ जाती है। तभी ओफो शीना, तू क्यों ले आई मुझे यहाँ? मुझे घर जाकर ऑनलाइन लेक्चर्स देखने हैं। यूपीएससी की एग्ज़ाम के लिए बहुत ही कम समय बचा है यार। अरे यार अक्षरा, तू भी ना, सच में चिल मार यार। आज रोशन का बर्थडे है, कभी तो एंजॉय कर। लेकिन ये बर्थडे बॉय है कहाँ पे? बस वो आता ही होगा। अक्षरा की किस्मत उस दिन पूरी तरह बदलने वाली थी। उस कैफ़े का मालिक राघव मल्होत्रा जब अक्षरा को देखता है तभी उसे अक्षरा से प्यार हो जाता है। जब अक्षरा वॉशरूम जाने के लिए लिफ्ट में जाती है तभी वो अपने आदमी से कहता है, देखो अभी मैं लिफ्ट में जा रहा हूँ तो तुम लाइट का मेन स्विच बंद कर देना। ठीक है सर। फिर राघव भी उसी लिफ्ट में चला जाता है और लाइट्स ऑफ हो जाने के कारण लिफ्ट रुक जाती है। ओह नो, इस लाइट को भी अभी ही जाना था। अब मैं क्या करूँ? अगर घर पे टाइम से नहीं पहुँची तो माँ, पापा, अम्मा सब खामखा परेशान हो जाएंगे। मुझे तो बहुत घबराहट हो रही है। हे भगवान, अब मैं यहाँ से कैसे निकलूँ? देखिए, आप घबराइए मत, मैं इस कैफ़े का मालिक हूँ, मैं अभी सब ठीक कर देता हूँ। इतना कहकर राघव अपना फ़ोन निकालता है। ओ गॉड, ये नेटवर्क भी नहीं आ रहा। कोई बात नहीं, आप चिंता मत कीजिए। राघव और अक्षरा लिफ्ट में ढेर सारी बातें करते हैं और वो दोनों एक दूसरे का नंबर भी शेयर करते हैं। इस तरह वो दोनों अब रोज़ाना बातें करने लगते हैं और राघव पूरी तरह से अक्षरा का विश्वास जीत लेता है। ऐसे ही एक दिन राघव अक्षरा को अपने प्यार का इजहार करता है। I really love you Akshara, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? हाँ राघव जी, मैं आपसे शादी करने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि मैं भी आपसे प्यार करने लगी हूँ। आप मेरे करियर के लिए, मेरे विचारों के लिए मुझे इतना सपोर्ट करते हो। मैं बहुत खुशनसीब हूँ जो आप मुझे मिले। अक्षरा के घर वालों को भी राघव बहुत पसंद आता है। फिर कुछ ही दिनों में अक्षरा और राघव की शादी तय हो जाती है। अपनी बिटिया इतने बड़े घर की बहू बनने जा रही है, इस बात से अक्षरा के परिवार वाले बहुत खुश थे।
लेकिन अक्षरा इस बात से अनजान थी कि ये शादी का बंधन उसके लिए पिंजरा बनने वाला था। राघव और अक्षरा की शादी हो जाती है। जब वो शादी करके अपने ससुराल आती है, तभी उसकी सास मालती, ससुर ओम प्रकाश और पति राघव उससे बहुत अच्छे से पेश आते हैं। लेकिन अगले दिन जब वो घर का दरवाज़ा खोलने जाती है, तब वो खुलता ही नहीं। अरे, ये दरवाज़ा खुल क्यों नहीं रहा है? ये क्या हो गया है इसे? रामू काका, ये क्या हो गया है दरवाजे को? रामू काका, अरे मैं तो भूल ही गई, रामू काका तो आज आए ही नहीं। अब मैं क्या करूं? मुझे बाहर जाकर वॉक करना है, उसके बाद कॉलेज भी तो जाना है। ये क्या जलने की बू आ रही है? कहाँ से आ रही है ये? अक्षरा जब पीछे मुड़कर देखती है, तभी वो देखती है कि राघव ने उसकी सारी किताबें जला दी हैं। ये क्या राघव जी, ये आप क्या कर रहे हैं? मेरी मेरी किताबें आपने क्यों जला दी? क्योंकि आप अब मेरी बीवी और इस घर की बहू हो। किताबें इसीलिए जलाई क्योंकि अब आपको पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। अरे, आपका पति तो टाउन का सबसे बड़ा बिजनेस टाइकून है, तो आपको पढ़ने की क्या ज़रूरत है? और रही बात दरवाज़ा बंद करने की, तो अक्षरा, आपकी खूबसूरती मेरे लिए बहुत मायने रखती है और मैं नहीं चाहता कि आपकी खूबसूरती यूँ बाहर की धूल मिट्टी से खराब हो जाए। खूबसूरती को कैद करके रखना चाहिए, वरना उस पर दाग लग जाएगा। तो आप भी आप भी बाकी लोगों जैसे ही निकले, झूठे, मक्कार और फरेबी। मैंने आप पर इतना आँख बंद करके भरोसा किया और आपने आपने मुझे उसके बदले में क्या दिया? धोखा। आप मेरी खूबसूरती से प्यार करते हो, मुझसे नहीं। अक्षरा, आपको जो समझना है समझिए, लेकिन मैं आपकी हर पल हिफाजत करता ही रहूँगा, क्योंकि मैं आपको पागलों जैसा प्यार करता हूँ। माँ, दाई माँ, अक्षरा को कमरे में ले जाइए और इनके कमरे के दरवाजे और खिड़कियाँ भी बंद कर दीजिए, लेकिन अंदर इन्हें जो भी चाहिए वो दीजिए, कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। ठीक है बेटा।
नहीं राघव जी, राघव जी ऐसा मत कीजिए, प्लीज़ राघव जी। अक्षरा के लाख समझाने पर भी उसे कैद किया जाता है और वो चार दीवारों में बंद हो जाती है। ये मैं कहाँ आ गई भगवान जी, मुझे बंद नहीं रहना है, मुझे बाहर निकलना है, अपने सपनों को पूरा करना है। क्यों मेरी खूबसूरती मेरे लिए एक श्राप है भगवान जी, मुझे इस पिंजरे से बाहर निकालिए, मुझे आज़ाद कीजिए भगवान जी। अब आगे अक्षरा के साथ क्या होगा? क्या वो राघव के पिंजरे से बाहर निकल पाएगी? जानने के लिए हमारा अगला episode देखना ना भूलें। और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।